नमस्कार, आप देख रहे हैं Asia News India, मैं हूं कीर्ति सिंह। एक तरफ जहां मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन लगातार यह कह रहे हैं कि राज्य में परिवहन व्यवस्था और कई व्यवस्थाओं में सुधार हो रही है, घटना में भी कम मामले सामने आ रहे हैं। ऐसे ही एक घटना अब सामने आ रही है रांची के अरगोड़ा स्टेशन के समीप, जहां पर फाटक के पास एक व्यक्ति की ट्रेन से कटकर मौत हो जाती है। ऐसे में सरकार के ऊपर ये सवाल उठता है कि आखिर लगातार ये जो घटनाएं सामने आ रही है ट्रेन से कटकर जो मौत होने की, इस पर सरकार क्या कुछ आगे काम कर रही है। चलिए इस मुद्दे पर जानते हैं यहीं के ग्रामीणों से कि आखिर क्या कुछ हुआ था और उनकी क्या राय है कि सरकार को क्या कुछ नए बदलाव करने चाहिए। आ, क्या जिस तरह से ये घटना होती है लगातार आए दिन बात सामने आती है कि अरगोड़ा के इस फाटक के पास रेलवे से कटकर बहुत लोगों की मौत हो जाती है, तो आप सरकार से क्या कहना चाहेंगे?
यही कहना चाहेंगे वहाँ पे हमेशा मर्डर होता है और भी पहले हो चुका है और जो जिसका भी हुआ कुछ दिन पहले वो दोस्त दोस्त जैसा था, बड़ा भाई था।
हम्म। हम्म।
तो सरकार की तरफ से कुछ मुआवजा मिलना चाहिए अगर रेलवे की तरफ से हुआ है तो, क्योंकि काफ़ी गरीब है, वैसा कुछ नहीं है।
हम्म।
और क्या बोलते हैं, ठीक ठीक ही लड़का था, उतना ज़्यादा बदमाश नहीं था, फिर भी यहाँ सब बदनाम करने में लोग आगे होता है।
हम्म हम्म। हम्म। मांग है आपकी कि किस तरह से परिवार का की मदद की जाए या फिर जांच की जाए, क्या मांग है?
जांच भी की जाए, परिवार की कुछ मदद भी कर दिया जाए, क्योंकि बहुत गरीब है वो।
जी जी जी।
उसका माँ बाप बाप फादर भी नहीं है, भाई है, माँ है, गरीब है, माँ का माइंड डिस्टर्ब है, वो हमेशा घूमते रहती है, पागल है थोड़ा, बस वही कुछ सरकार मुआवजा दे दे कुछ।
हम्म हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। इस तरह से वहाँ पर आए दिन रेलवे से लेकर घटना सामने आती है, तो क्या लगता है सरकार की कोई कहाँ चूक रही है, किस तरह से इसमें सरकार को ध्यान देने की आवश्यकता है?
यहाँ पे सरकार को ये चूक हो रही है कि वहाँ हमेशा जिस जगह हुआ ये काम, ये मिला के चार से पाँच बार कांड हो चुका है।
हम्म।
ये नहीं बोलेंगे कि हिंदू का हुआ, मुस्लिम का हुआ, इससे नहीं, फिर भी सर कभी भी होता है तो सरकार किसी का सपो सपोर्ट नहीं की है मतलब है हेल्प नहीं होता है।
हम्म।
बस यही बोलना चाहेंगे कि गरीब परिवार को हेल्प हो और माँ बाप भी अभी तो सदमे में है सब, अभी मातम का माहौल बना हुआ है उनके घर पे।
जी जी जी, धन्यवाद।
जी।
लगातार सरकार का ये कहना है कि राज्य में परिवहन व्यवस्था में सुधार आ रही है, लेकिन अभी हाल ही में आप ही के क्षेत्र अरगोड़ा के पास में एक व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है ट्रेन से कटकर, इस पर क्या कहेंगे आप?
आपने जो कहा कि हाल में ही प्रशासन जो क्या कहा प्रशासन ने, परिवहन, तो परिवहन में तो रेलवे ही आता है, है ना।
परिवहन को लेकर हम्म। हम्म हम्म।
और रेल से आज तक जिस जगह में ये एक्सीडेंट हुआ है, दुर्घटना, वो रात में हुई है। टाइमिंग ये लोग बताएंगे क्या टाइमिंग है।
दस से साढ़े दस के बीच में।
दस से साढ़े दस में काफ़ी कुहासा का वक्त था। वो लड़का का घर वहाँ से लगभग एक किलोमीटर समथिंग है जहाँ पर एक्सीडेंट हुआ
हाफ़ किलोमीटर।
है ना।
हम्म।
बाकी फैमिली निहायत ही शरीफ लोग हैं, भाई नमाजी है, माँ खुद नमाजी परहेजगार हैं, इनके वालिद नहीं हैं, इनकी बहन एक है जो दिल्ली में रहती हैं।
हम्म।
और ये लड़का जैसे कि जो पेपर में लिखता है मरने के बाद भी कि रांची रांची का खूंखार चोर था, तो पुलिस हो सके किसी के बहकावा में या किसी पुलिस का इन्फॉर्मर ने उसको चोरी में फंसा दिया और वो मुजरिम कहला गया।
हम्म।
लेकिन अगर मसला था पुलिस से वो भागा हुआ था तो पुलिस क्यों नहीं उसको पकड़ी? जब एड्रेस था, सब कुछ जानता था, उनका पुलिस का हर गली में इन्फॉर्मर है, उस टाइम प्रशासन क्या करती थी? और दूसरी बात कि उसी जगह बार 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 खास करके मुसलमानियों का ही क्यों मौत होता है?
हम्म।
अगर दस मुसलमान मरा है, मान लीजिए एक उदाहरण, तो उसमें दो अदर जात है, क्रिश्चियन, उरांव या जो भी हो, हम किसी का नाम नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन मुस्लिम का ज़्यादा रहता है।
तो मतलब आप हाँ। हम्म। हम्म।
और उसी स्पॉट्स में ये आप थाना से भी इंक्वायरी कर सकती हैं, और चौदह से लेके अभी तक।
तो आप क्या कहना चाहते हैं, किस
कहना चाहते हैं कि वहाँ पे या तो कोई साजिश है, और अगर साजिश नहीं है और दुर्घटना हुई है तो ये रेलवे ड्राइवर भी जान रहा है जिसने अपने
हम्म। किस प्रकार की साजिश आपको लग रही है ये?
साजिश यही है कि उसको घर से ले जाया गया, उसको कुछ नशा कराया गया होगा, ऐसे कुछ नशा करता था, ये मैं बता दूं आपको।
हम्म। हम्म।
वो पीता था, वो देसी क्या होता है शराब, वो शायद पीता था, है ना।
हम्म।
तो उसको पीने ही के बहाने कोई ले गया होगा, और लेके पहले सर में चोट लगा, उसके बाद उस ट्रेन जो मारी धक्का, तो आ, ये हम कंफर्म नहीं कर सकते कि वो पिया था या नहीं पिया, तो पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चलेगा, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
वो डॉक्टर ही बताएंगे जिसने पोस्टमार्टम किया।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन उस वक्त उस किस होश में था ये मैं नहीं जानता, ना ये लोग जानते।
जी।
लेकिन वहाँ तक कैसे पहुँचा इतने रात में कुहासा में, ये जांच का एक विषय बनता है।
हम्म। हम्म।
तो मैं चाहता हूँ फ़िलहाल जो इंट्रीम मतलब एक्सीडेंटल होता है तो दस हज़ार रुपये का इंट्रीम रिलीफ मिलता है क्रियाक्रम करने के लिए, चाहे वो कोई हो, चोर हो, बदमाश हो, कोई भी हो, उसका क्रियाक्रम का मिलता है।
हम्म। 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 हम्म।
कम से कम गरीब इंसान को वो दे दे।
हम्म।
और उसके साथ साथ रेलवे जो हमेशा गलती करती है तो उसके परिवार को नौकरी दे।
हम्म।